मुरादाबाद भारतिय किसान यूनियन द्वारा जिला मुख्यालय पर किसान दिवस के अउसर पर किसानों ने प्रधान मंत्री और मुख्य मंत्री को जिला अधिकारी द्वारा ग्यापन भेज कर अपनी मांग की जिसमें प्रधेश साचीव डॉक्टर चरंड सिंग ने बताया कि नई सरकार बनने पर कहा गया था कि किसानों को बिना ब्याज के कर्ज देंगे जो अभी तक देने तो दूर चर्चाओं में भी नहीं है किसानों को बिना ब्याज के कर्ज दिया जाए ताकि किसान कर्ज मुक् पुछतान सीखर करें और गन्य का नहीं रेट लागत को देखते वे 450 ते किया जाएं बार्ट ये किशान यूनिन के पदादिकारी और सभी किशान किशान दिवस के मौके पर जिलादिकारी के इस अगलों में नाया हैodka पर बिजली के बिल बड़ाएं गएं उसका अभी तक टेना वह दूर की बात है अभी चर्चा में वह नहीं आया है दूसरी बात किसानों पर बिजली के बिल बढ़ाए गए हैं उसका हम कड़ा बिरोध करते हैं और इसमें बीजल का जो रेट बढ़ा है उसकी महगाई किसान नहीं जेल पा रहे हैं लगातार पिर्जी की लागत बढ़ रही है और एक नीदी बहुत गलत यह है कि फसल भीमा योजना के जाती है अगली बाहर जब पता करते हैं दूसरी कंपनी होती है तो इसमें फसल भीमा किशान की मर्दी पर होना चाहिए जबरजस्तिना थोपा जा इस तरह की हमारी कई मांगे हैं उसका ग्यापन आज दिया गया है